Hello दोस्तों, स्वागत है आप सभी का अपने YouTube channel mkhan classes में। आज हम पढ़ने वाले हैं क्लास 9 का 7.3 का क्वेश्चन नंबर 3। इस क्वेश्चन में दिया हुआ है two sides A B and B C and median A M of one triangle A B C are respectively equal to sides P Q and Q R, median P N of triangle P Q R. तो कह रहा है इसमें कि जो ए बी है वो ए बी जो है ये साइड एज ट्रायंगल का ए बी जो है पी क्यू का इक्वल है और बी सी जो है क्यू एन के इक्वल है और मीडियन ए एम जो है वो पी एन का इक्वल है। उसमें उसके बाद इसमें हमको प्रूव करना है कि triangle A B M congruent triangle P Q N. दूसरा प्रूव करना है कि triangle A B C congruent triangle P Q R. तो चलिए दोस्तों पहला वाला प्रूव करते हैं, शुरू करते हैं। तो इसमें जो दिया हुआ है उसके हिसाब से लिखेंगे कि in triangle in triangle A B M, A B M और दूसरा ट्रायंगल का P Q N and triangle P Q N. इसमें हमको पहले ही से पता है कि बी एम जो है, बी एम जो है वो क्यू एन के इक्वल है, तो लिख देंगे B M equal to Q N. और बी एम और क्यू एन इसलिए इक्वल हैं क्योंकि ये ए एम और पी एन जो है वो मीडियन है इसका। तो हम लोग लिख सकते हैं यहाँ पर क्योंकि B C equal to Q R, और इन दोनों का हम लोग हाफ जब करेंगे ना तो यहाँ पर आ जाएगा। इन दोनों का जब हाफ करेंगे तो बी एम और क्यू एन इक्वल हो जाएगा। दोस्तों अब इसमें जो दो दिया है वो हम लिखेंगे कि यहाँ पर लिखेंगे कि ए बी और पी क्यू इन दो ट्रायंगल में, इस ट्रायंगल में और इस ट्रायंगल में देखेंगे कि ए बी जो है वो पी क्यू के इक्वल है, तो लिखेंगे A B equal to P Q, लिख देंगे गिवन क्योंकि ये पहले ही से गिवन है क्वेश्चन में। और सेकंड है ये ए एम और पी एन क्योंकि मीडियन भी इक्वल है तो लिखेंगे A M equal to P N, ये भी गिवन है।
तो साइड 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 से हो गया, तो इसलिए देयरफॉर लिखेंगे कि triangle A B M congruent हो जाएगा ट्रायंगल पी क्यू एन का, और रीजन लिख देंगे साइड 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 रूल। तो ये कॉन्ग्रुएंट हो गया। अब हमको ये कॉन्ग्रुएंट ही प्रूव करना था, तो ये हो गया कॉन्ग्रुएंट। लेकिन यहाँ पर हम एक चीज़ और लिख देंगे कि एंगल यहाँ पर, क्योंकि देख सकते हैं कि ये वाला एंगल और ये वाला एंगल भी इक्वल हो जाएगा, तो लिख देंगे angle B equal to angle Q, ये भी लिख सकते हैं, तो इक्वल टू एंगल क्यू ये भी हो जाएगा सी पी सी टी से। और हम लोग चाहते तो उसको ए बी एम और पी क्यू एन भी लिख सकते थे दोनों एंगलों को। ठीक है दोस्तों, अब हम इसका दूसरा पार्ट ए बी सी और पी क्यू आर को प्रूव करते हैं। तो दूसरा है कि ए बी सी और पी क्यू आर को प्रूव करना है, तो इसमें लिखेंगे कि triangle A B C and triangle P Q R, यहाँ पर इन लिख देंगे कि इन ट्रायंगल। ठीक है दोस्तों, इसमें हम लोग को क्या क्या पता है कि हम लोग को वही चीज़ पता है कि देख सकते हैं फिगर में कि ए बी और पी क्यू इक्वल है, तो लिख देंगे कि A B equal to P Q, क्योंकि अब हम दोनों पूरा ट्रायंगल को ले रहे हैं, पूरा पूरा। ठीक है दोस्तों, जितना दोनों ट्रायंगल का ए बी सी और पी क्यू आर पूरा ले रहे हैं दोनों। ठीक है, तो ए बी और यहाँ पर इसको लिख देंगे गिवन। और दूसरा हम लोग प्रूफ किए थे कि angle B equal to angle Q, तो देख सकते हैं कि इसमें एंगल और इसमें दोनों का सेम है, इक्वल है, तो यह हो जाएगा प्रूव्ड एबव, प्रूव्ड एबव। ठीक है, अब इस दोनों फिगर में देख सकते हैं। और इसमें तीसरा है B C equal to Q R. ठीक है दोस्तों, ये भी गिवन है, तो इसको भी हम लोग देख सकते हैं। अब इक्वल है तो इसमें लिख देंगे ये भी है गिवन, ये भी गिवन हो जाएगा। अब जब ये गिवन हो गया, तीनों साइड हमको तीन चीज़ मिल गया, जो तीन पॉइंट्स, थ्री पॉइंट्स हमको चाहिए था, थ्री पॉइंट्स मिल गया। Therefore triangle A B C congruent हो गया ट्रायंगल पी क्यू आर का। तो साइड एंगल साइड रूल से ये कॉन्ग्रुएंट हो गया।
ठीक है दोस्तों, वीडियो आप लोगों को कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। यही हमको प्रूव करना था तो ये प्रूव्ड हो गया। अब मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। बाय।